दोस्तों, हम सब जानते हैं कि भारत का सबसे महंगा स्टॉक एमआरएफ स्टॉक है। एक स्टॉक की कीमत सत्तर हज़ार, अस्सी हज़ार रुपये से ऊपर आती है। ऐसे में हम रिटेल इन्वेस्टर्स उसको बाई करने की तो दूर, हम उसके बारे में सोचते भी नहीं हैं। क्या आप जानते हैं कि विप्रो स्टॉक जो कि करीब करीब चार सौ रुपये के आसपास आता है, एमआरएफ को टक्कर दे सकता है, यानी कि एमआरएफ के बराबर ट्रेड कर रहा होता अगर इसने कभी Stock Split ना किया होता, bonus shares ना इशू किया होता। अगर हम रिटेल इन्वेस्टर्स bonus shares क्या होते हैं, स्टॉक स्प्लिट्स क्या होते हैं, ये समझते हैं और ऐसी कंपनियों में इन्वेस्टमेंट करते हैं जो कि आपको कंसिस्टेंटली bonus stocks इशू करती रहती हैं, तो ऐसे में हम stock market में कंपाउंड रिटर्न्स पाते हुए एक अच्छा खासा प्रॉफिट बना सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका एक बार फिर से stock4retail पर stock market से जुड़ी एक नई जानकारी के साथ। तो दोस्तों, वीडियो बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाली है क्योंकि इस वीडियो में हम नौ ऐसे stocks के बारे में बात करने वाले हैं जो कि आपको 2023 में bonus shares इशू कर सकती हैं, अपनी फेस वैल्यू का Stock Split कर सकती हैं। वीडियो थोड़ा सा लंबी हो सकती है, वीडियो को पूरा देखिए, यहाँ पे कुछ नया सीखिए, थोड़ा सा टाइम ले लीजिए, आप अपनी चाय ले लीजिए, कॉफ़ी ले लीजिए, डिनर कर रहे हो तो डिनर के साथ इसको ज़रूर देखिए, क्योंकि ये इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करने में बहुत समय लगता है और जनरली ऐसी इन्फॉर्मेशन आपको पेड कोर्सेज में देखने को मिलती है। तो अगर आपने इसके लिए पे किया होता तो ऑब्वियसली 18 से 20 मिनट स्पेंड कर देते, लेकिन आपको ये लगता है कि भाई जल्दी जल्दी स्किप करके देख लो क्या stocks के नाम है और चलो बाई कर लो। तो अगर आप ऐसा करना चाहते हैं तो हो सकता है कि आपको वो इन्फॉर्मेशन ना मिल पाए जो कि आपके लिए प्रॉफिटेबल हो सकती है। ठीक है, चलिए अब bonus stocks क्या होते हैं, Stock Split क्या होते हैं, ये समझना बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। और साथ ही साथ ये भी समझना इंपॉर्टेंट होता है कि कंपनी के फंडामेंटल्स क्या हैं। ऐसा नहीं कि कोई कंपनी बोनस स्टॉक इशू कर रही है तो वो फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग स्टॉक ही हो, कोई कंपनी अपनी फेस वैल्यू का अंधाधुंध Stock Split किए जा रही है तो वो कंपनी फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग स्टॉक हो। Stock Split और bonus stocks इशू करने के पीछे कई सारे रीजंस होते हैं जो कि हमें समझने होते हैं। ठीक है, अब यहाँ पे आपके स्क्रीन पे दिख रहा है बोनस रेशियो वन इज टू टू और रिकॉर्ड डेट 22 दिसंबर 2022। यहाँ पे हमें ये समझना होगा कि बोनस रेशियो क्या होता है, बोनस एक्चुअली में क्या होता है और कंपनी बोनस स्टॉक क्यों देती है। ठीक है, तो बोनस रेशियो जहाँ पे ऐसे देख सकते हैं आप, वन इज टू टू का रेशियो जो है वो हर दो एग्जिस्टिंग share पे कंपनी एक share अपने एग्जिस्टिंग इन्वेस्टर को फ्री में दे रही है। यानी कि अगर किसी के पास दो share पहले से ही हैं इस पर्टिकुलर कंपनी के और उसके पास ये शेयर्स एक्स डेट या उसके पहले है, तो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट बहुत इंपॉर्टेंट डेट्स होती है। बेसिकली एक्स डेट पे वो share अपने एक नए share प्राइस पे ट्रेड करता है उसी रेशियो के हिसाब से, ठीक है। तो यहाँ पे अगर वन इस टू टू की रेशियो का Bonus Share मिल रहा है, इसका सीधा सीधा मतलब ये है कि अगर आपके पास दो share हैं तो आपको एक share और मिल जाएगा, आपके टोटल नंबर ऑफ शेयर्स यहाँ पे तीन हो जाएंगे और इसी रेशियो में जो स्टॉक प्राइस है एक्स डेट पे वो एक नए प्राइस पे ट्रेड कर रहा होगा, ठीक है। Bonus shares company क्यों देती है ये समझना बहुत ही ज़रूरी है। कभी-कभी कंपनियां लो ऑन कैश फ्लो हो जाती हैं, ऐसे में क्या होता है कि कंपनी हो सकता है प्रॉफिट तो जनरेट कर रही हो लेकिन किसी पर्टिकुलर क्वार्टर में वो डिविडेंड ना पे कर पा रही हो, तो ऐसे में कंपनी क्या करती है, bonus stocks इशू करने का डिसाइड कर सकती है, ठीक है। अब यहाँ पे bonus stocks इशू करने के लिए थोड़ा बहुत कॉस्ट बियर करना पड़ता है कंपनी को, उसके डिटेल में हम फिलहाल नहीं जा रहे हैं। जो इम्पोर्टेंट बात आपको ये समझना है कि bonus stocks आपके नंबर ऑफ शेयर्स को बढ़ाते हैं उसी रेशियो में जिस रेशियो में आपको bonus stocks इशू किया जाता है, ठीक। I think यहाँ तक आप मेरे साथ हैं, राइट हैं तो लाइक वीडियो ज़रूर कर दीजिए। कोई भी सवाल हो तो कमेंट करने से पहले वीडियो को पॉज कर लिया करिए, ठीक है। चलिए अब Bonus Share हमने समझ लिया, राइट। यहाँ पे देखते हैं Stock Split क्या होता है। देखिए फेस वैल्यू यहाँ पे आप देख सकते हैं कि पुरानी फेस वैल्यू दस की थी जो कि इन्होंने स्प्लिट करके पाँच के कर दिया। पुरानी वैल्यू यहाँ पे पाँच की थी जो कि स्प्लिट करके वन का कर दिया। ये ट्वेंटी वन में किया, ये ट्वेंटी सिक्सटीन में किया। इस कंपनी के पास फेस वैल्यू जो था वो दस का था, उस फेस वैल्यू को इन्होंने कर दिया एक पे। तो बेसिकली Stock Split जो होता है वो फेस वैल्यू पे होता है, ठीक है। अब Stock Split का भी एक सर्टेन रेशियो होता है। मान लीजिए वन इज टू टेन की रेशियो में Stock Split कर रही है कोई कंपनी, तो जनरली जो फेस वैल्यू दस का था उसको कर देती है एक पे। ऐसे में आपके नंबर ऑफ शेयर्स यहाँ पे मल्टीप्लाई हो जाते हैं। मल्टीप्लाई होने का मतलब है कि अगर आपके पास एक share था जिसकी की फेस वैल्यू दस की थी यहाँ पे, और एक्स डेट या उसके पहले आप share को होल्ड कर रहे हैं, तो आपके पास सीधे सीधे दस शेयर्स हो जाएंगे, बट उसकी फेस वैल्यू एक की हो जाएगी, ठीक है। इस केस में भी स्टॉक के प्राइसेस उसी रेशियो में रिड्यूस हो जाते हैं, यानी कि अगर स्टॉक का प्राइस सौ रुपये ट्रेड कर रहा है एक्स डेट के पहले, तो एक्स डेट पे स्टॉक प्राइस दस रुपये का हो जाएगा। अब फेस वैल्यू का स्प्लिट इन्होंने कर दिया, राइट। कंपनियां बोनस स्टॉक और Stock Split क्यों देती हैं? देखिए जनरली होता क्या है, जैसा कि वीडियो की शुरुआत में हमने डिस्कस किया था, एमआरएफ का एक स्टॉक सत्तर हज़ार, अस्सी हज़ार, नब्बे हज़ार रुपये का ट्रेड कर रहा है। अब ऐसे में हम Retail इन्वेस्टर्स इसके बारे में कभी सोच भी नहीं पाते हैं, लेकिन अगर ये अपनी फेस वैल्यू का स्प्लिट कर दें, bonus shares दे दें, स्टॉक प्राइस एक हज़ार, दो हज़ार रुपये का आ जाए, जैसा कि बजाज फिनसर्व के केस में हुआ है, बजाज फिनसर्व अब यहाँ पे हमारे रीच में आ चुका है, राइट, तेरह चौदह सौ रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा है, कहाँ वो सत्रह अठारह हज़ार रुपये का हो चुका था। तो ऐसे में हम भी बजाज फिनसर्व में इन्वेस्टमेंट करने का सोच सकते हैं, लेकिन अठारह हज़ार रुपये का प्राइस हमारे लिए बहुत महंगा हो रहा था। तो ऐसे में कंपनियां Retail इन्वेस्टर्स की भागीदारी बढ़ाने के लिए bonus stocks इशू करती हैं या अपनी फेस वैल्यू का Stock Split कर देती हैं। ठीक है, I think यहाँ तक बातें क्लियर हो चुकी होंगी। तो जिस कंपनी के बारे में हम यहाँ पे बात कर रहे थे, जिस कंपनी के बारे में ये डाटा हम देख रहे थे कि इन्होंने Stock Split दिया था, बोनस रेशियो दिया था, bonus share दिया था, ये जो पर्टिकुलर कंपनी है ये है प्रिसिशन वायर्स इंडिया लिमिटेड। अब देखिए केवल सत्तर रुपये के आसपास ट्रेड कर रही है, लेकिन ये सीधे सीधे सात सौ रुपये हो चुका होता अगर फेस वैल्यू को हम माने दस, और ये सीधे सीधे यहाँ पे एक हज़ार रुपये के ऊपर ट्रेड कर रहा होता अगर हम कंसीडर करें bonus share को भी। तो ये देखने में हमें साठ रुपये सत्तर रुपये का लग रहा है, बट एक्चुअली में इसकी प्राइस हज़ार रुपये से ऊपर होती। तो यहाँ पे फेस वैल्यू ऑलरेडी एक का हो चुका है, तो Stock Split नहीं हो सकता है। बट आप देखिए आपको कंसिस्टेंटली कंपनी डिविडेंड प्रोवाइड कर रही है, कंपनी प्रॉफिटेबल भी है, पेट्रोस्की स्कोर के हिसाब से Long Term के लिए फिट भी बैठ रही है, आर ओ ई अच्छा है, आर ओ सी ई अच्छा है। ऐसे में कंपनी के फंडामेंटल्स भी अच्छे हैं और इस कंपनी में अगर इन्वेस्टमेंट करते हैं तो आने वाले समय में हो सकता है कि ये bonus shares इशू करती रहे। और यहाँ पे आप ध्यान दीजिए तो पिछली बार जो इन्होंने bonus share इशू किया था वो इशू किया था 2022 में, तो 2023 में अनलाइकली है कि bonus share इशू करे, बट कुछ कंपनियां ऐसी होती है जो कि हर एक दो साल पे bonus share इशू करती रहती हैं। तो ऐसी कंपनियों को अगर हम टारगेट करते हैं तो हमें हर एक दो साल पे bonus shares मिल सकते हैं। अब यहाँ पे ट्राइडेंट लिमिटेड आप देखिए, ट्राइडेंट लिमिटेड फेस वैल्यू एक का है, आपको ध्यान होगा 2019 दिसंबर में, दिसंबर 2019 में इन्होंने अपनी फेस वैल्यू का स्प्लिट कर दिया था, एक का कर दिया था दस की फेस वैल्यू को। उस टाइम स्टॉक प्राइस करीब करीब सत्तर रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा था, सीधे सीधे सात रुपये के आसपास आ गया, पेनी स्टॉक के प्राइस पे आ गया। हालांकि कंपनी पेनी स्टॉक की नहीं है, बट प्राइस पेनी स्टॉक पे आ गया। अब ऐसे में क्या है, Retail इन्वेस्टर्स की भागीदारी बढ़ने लगती है, हमको भी लगता है कि हम भी सात रुपए का प्राइस है, चलो कुछ stocks खरीद के रख लेते हैं। अब यहाँ पे ध्यान दीजिए तो आपको कंपनी एक अच्छा खासा एप्रिसिएशन देने के साथ ही साथ एक अच्छा खासा फंडामेंटल्स भी लेके आगे चल रही है। यहाँ पे करेंटली बत्तीस रुपए के आसपास ट्रेड कर रहा है और हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि आपको एटलीस्ट 2023 या 24 में बोनस स्टॉक इशू कर सकती है। ठीक है, इरकॉन इंटरनेशनल लिमिटेड की अगर हम बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं 2021 में इन्होंने वन इस टू वन की रेशियो का bonus share इशू किया था, यानी कि अगर आपके पास 100 शेयर्स होते तो एक्स डेट के बाद आपके पास यहाँ पे सीधे सीधे 200 शेयर्स हो चुके होते हैं। हालांकि स्टॉक प्राइस भी जस्ट डिवाइड बाई टू हो जाता है, ठीक है। तो इरकॉन इंटरनेशनल लिमिटेड यहाँ पे आप देख सकते हैं जो इन्होंने Stock Split किया था वो फेस वैल्यू 10 का स्प्लिट करके इन्होंने नई फेस वैल्यू 2 की कर दी थी 2020 में। अब यहाँ पे आप ध्यान दीजिए तो आपको अच्छा खासा डिविडेंड भी पे आउट कर रही है कंपनी, यहाँ पे प्रॉफिटेबल भी है और साथ ही साथ फेस वैल्यू 2 का है। तो फेस वैल्यू 2 का है यानी कि एक बार और Stock Split हो सकता है इरकॉन इंटरनेशनल लिमिटेड में। अब आप ध्यान दीजिए कितना अच्छा खासा ये आपको एक बढ़िया ट्रेंड अभी से सेट कर दे रहा है। पचपन साठ रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा है, बट इसमें अभी भी अच्छा खासा पोटेंशियल है आपको रिटर्न्स देने का, ठीक है। चलिए अब यहाँ पे बात करते हैं इंडियन एनर्जी एक्सचेंज लिमिटेड के बारे में। ध्यान दीजिए ये सारी की सारी कंपनियां, प्रिसिशन वायर्स लिमिटेड जो हम बात कर रहे हैं, प्रिसिशन वायर्स अपने सेक्टर में, अपने बिजनेस सेगमेंट में एशिया में नंबर वन है और साथ ही साथ यहाँ पे इरकॉन इंटरनेशनल लिमिटेड एक तरह से देखा जाए तो लीडर है और यहाँ पे इंडियन एनर्जी एक्सचेंज लिमिटेड अपने सेक्टर में लीडर है, मोनोपोली टाइप का बिजनेस है। 2021 में टू इज टू वन की रेशियो का Bonus Share दिया, यानी कि हर एक share पे दो शेयर्स आपको फ्री मिल रहे थे। साथ ही साथ यहाँ पे फेस वैल्यू का स्प्लिट भी कर दिया है 2018 में, सीधा सीधा 10 गुना यहाँ पे स्टॉक प्राइस हमें देखने को मिलता है just because of stock split. आप देख सकते हैं कि यहाँ पे डिविडेंड भी अच्छा खासा दे रही है और इसका ओवरऑल यहाँ पे आप देख सकते हैं कि करंट प्राइस एक सौ पैंतीस रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा है। तो तेरह सौ रुपये का स्टॉक प्राइस हो जाता है अगर हम Stock Split को कंसीडर कर लेते हैं तो तेरह सौ रुपये हमें महंगा लगता है, एक सौ पैंतीस महंगा लगता है। तो हमें ये डिसाइड करना चाहिए कि वाकई वाकई में हमारे लिए महंगा स्टॉक क्या है। कभी भी प्राइस नहीं देखना चाहिए, हमें हमेशा वैल्यूएशन देखनी चाहिए। अगर हम वैल्यूएशन देखते हैं तो हम ऐसे stocks में नहीं फंसते हैं जो कि सिर्फ इसलिए Bonus Shares दे देती हैं, सिर्फ इसलिए Stock Split दे देती हैं ताकि वो पेनी स्टॉक के प्राइस पे आ जाएं और उसमें Retail इन्वेस्टर्स भर भर के बाइंग कर लें, ठीक है। हमेशा आपको वैल्यूएशन ज़रूर से ज़रूर देखना चाहिए। चलिए अब यहाँ पे बात करते हैं अपोलो पाइप्स की। टू इज टू वन की रेशियो का Bonus Share इशू किया था 2021 में और यहाँ पे अगर हम देखें तो इसका फेस वैल्यू 10 का है, यानी कि आने वाले समय में इवन 2023 में Stock Split भी कर सकती है अपनी फेस वैल्यू का। ऐसे में देखिए आपको डिविडेंड भी प्रोवाइड कर रही है, करंट प्राइस यहाँ पे पाँच सौ रुपये के आसपास ट्रेड कर रहे हैं। और ऐसे में कंपनी में अगर एप्रिसिएशन होता है, फर्दर एप्रिसिएशन होता है स्टॉक प्राइसेस में, तो मैनेजमेंट डिसाइड कर सकती है कि चलो भाई फेस वैल्यू का स्प्लिट कर देते हैं, और फेस वैल्यू का स्प्लिट करते हैं तो एक सर्टेन रेशियो में वो करते हैं और आपके नंबर ऑफ शेयर्स इंक्रीज हो जाते हैं। अब ऐसे में क्या होता है कि नंबर ऑफ शेयर्स इंक्रीज होते हैं, हमें ये लगता है कि हमें तो बहुत ज़बरदस्त प्रॉफिट मिल गया, हमारा इन्वेस्टमेंट सीधे सीधे दस गुना हो गया। तो ऐसा नहीं होता है, स्टॉक प्राइसेस भी उसी रेशियो में कम हो जाते हैं। बट लंबे समय के लिए अगर होल्ड करते हैं, जैसा कि विप्रो का एग्जाम्पल सबको पता होना चाहिए कि एक share किसी ने बाई किया होता तो आज उसके पास लाखों शेयर्स होते।
20, 25, 30 सालों के बाद। तो हमें लंबे समय के लिए ऐसे stocks में टिकना होता है, ठीक है। stock market में इन्वेस्टमेंट करते हैं तो हमारे पास एक डीमैट अकाउंट ऑलरेडी होगा, है या नहीं है तो दूसरा डीमैट अकाउंट ओपन कर सकते हैं ANGEL ONE के साथ। अकाउंट ओपनिंग बिल्कुल फ्री है, एएमसी पहले साल का फ्री है। आप इसको इस्तेमाल करिए Long Term Stocks की पोर्टफोलियो बनाने के लिए, क्योंकि यहाँ पर बाइंग साइड पे कोई भी ब्रोकरेज नहीं लगता है। और अगर आप इंट्राडे वगैरह करना चाहते हैं, फ्यूचर्स एंड ऑप्शंस में ट्रेड करना चाहते हैं, तो आप ZERODHA का इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पे ब्रोकरेजेस बहुत ही कम है अक्रॉस ऑल ब्रोकर्स। जनरली हमारे पास दो डीमैट अकाउंट होने चाहिए, क्योंकि होता क्या है कि मार्च 2020 की क्रैश की सिचुएशन जैसी आती है मार्केट में, तो ऐसे में अच्छे से अच्छे ब्रोकर हमारे किसी पर्टिकुलर डे पर, जिस दिन अपॉर्चुनिटी हमारे पास उस दिन काम नहीं कर रहे होते, तो ऐसे में अगर हमारे पास दो हैं तो हम दूसरे वाले का इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक। लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में दी गई, आप वहाँ से ओपन कर सकते हैं। जनरली हम आप लोगों के साथ ऐसी ही प्रोडक्ट शेयर करते हैं जिनके बारे में हम खुद अवेयर होते हैं, जिनको हम खुद इस्तेमाल करते हैं। देखिए साढ़े तीन चार लाख के आसपास हमारे पास फैमिली है, और ऐसे में हम अपने फैमिली मेम्बर को कोई ऐसी बात नहीं बताना चाहेंगे, कोई ऐसी इन्फॉर्मेशन नहीं शेयर करना चाहेंगे जिससे कि आपका लॉस हो, ठीक है। चलिए यहाँ पे एस आर एफ लिमिटेड आप देखिए वन इस टू टू की रेशियो का Bonus Share दिया, उसके बाद फोर इस टू वन की रेशियो का Bonus Share ट्वेंटी ट्वेंटी वन में दिया। हर एक एग्जिस्टिंग share पे चार शेयर्स और टोटल नंबर ऑफ शेयर्स पाँच हो जाते हैं अगर आपके पास केवल एक share होता है। यहाँ पे देखिए डिविडेंड भी पे आउट कर रही है और फेस वैल्यू भी दस का है, यानी कि सीधे सीधे Stock Split भी हो सकता है इसमें आने वाले समय में। ऐसे में एस आर एफ लिमिटेड भी हम अपनी पोर्टफोलियो में कंसीडर करके चल सकते हैं, ठीक है। चलिए आरती इंडस्ट्रीज लिमिटेड देखिए आप, आरती इंडस्ट्रीज लिमिटेड लिटरली आपको यहाँ पे टू इस टू वन का रेशियो का बोनस, वन इस टू वन की रेशियो का ट्वेंटी नाइनटीन, ट्वेंटी ट्वेंटी वन, तो एक ट्रेंड सेट कर रही है। हर दो साल पे तीन साल पे आपको Bonus Share इशू कर रही है और ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री में हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि हमें बोनस शेयर्स इस कंपनी से मिल सकता है। आप यहाँ पे ध्यान दीजिए तो डिविडेंड यील्ड अच्छा खासा है, फेस वैल्यू भी पाँच का है, यानी कि आरती इंडस्ट्रीज लिमिटेड में आने वाले समय में Stock Split भी हो सकता है, तो इस स्टॉक को भी हम अपनी वॉच लिस्ट में लेके चल सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे बात करते हैं वरुण बेवरेजेस लिमिटेड के बारे में। वरुण बेवरेजेस लिमिटेड करीब करीब बारह सौ बहत्तर रुपए के आसपास ट्रेड कर रहा है, डिविडेंड भी पे आउट कर रहा है, फेस वैल्यू भी दस की है और ये लिटरली हर एक दो साल पे Bonus Shares देता रहता है। पिछले दो साल से कंटिन्यूअस Bonus Shares ही दे रहा है। कंपनी क्या कर रही है हम सबको पता होना चाहिए, हम सबको ये पता होना चाहिए कि उसका बिजनेस सेगमेंट क्या है, आने वाले दस पंद्रह बीस सालों में क्या वो सस्टेन कर पाएगा या नहीं। तो जो हम कोल्ड ड्रिंक्स पीते हैं भाई, वो तो आने वाले दस पंद्रह बीस सालों में भी हम लोग इस्तेमाल करते ही रहेंगे। ऐसा नहीं कि all of a sudden cold drink की जगह कुछ नया आ जाएगा और हम उसको कंज्यूम करने लगेंगे, ठीक है। चलिए विप्रो लिमिटेड, अगेन विप्रो के बारे में हमने कई बार बात कर रखा है। विप्रो आपको फिर से Bonus Shares दे सकता है, हालांकि Stock Split इसने कितनी बार किया, अनगिनत बार किया। इसका फेस वैल्यू सौ का हुआ करता था, यहाँ पे फेस वैल्यू को ला दिया इसने दो पे। तो आप सोच सकते हैं आपके नंबर ऑफ शेयर्स कितनी बार बढ़ते रहते हैं। लंबे समय में आप होल्ड करते हैं तो आपको कंपाउंडिंग इफेक्ट देखने को मिलता है। हालांकि दो तीन साल में, चार साल में आपको वो इफेक्ट देखने को नहीं मिलेगा, लेकिन दस बारह साल, पंद्रह साल, बीस साल के लिए जब होल्ड करते हैं तो आपको एक अच्छा खासा कंपाउंडिंग इफेक्ट देखने को मिलता है। पचास गुना, सौ गुना, इवन पाँच सौ गुना, हज़ार गुना से भी ज़्यादा आपको रिटर्न्स देखने को मिलता है। तो यहाँ पे करंटली चार सौ रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा है। Stock Split भी कर सकता है, bonus share भी दे सकता है। ठीक है, चलिए यहाँ पे बात करते हैं H C L technologies. Literally हर एक दो साल पे आपको bonus share देने का ट्रेंड सेट कर दिया इसने। और ओवरऑल देखिए तो आप यहाँ पे अच्छा खासा डिविडेंड भी पा रहे हैं, फेस वैल्यू भी दो का है, यानी कि एक बार Stock Split भी हो सकता है और आपको ये bonus share भी दे सकती है 2023 में। तो ये सारी की सारी कंपनियां जो हमने डिस्कस की ये आपको bonus shares दे सकती हैं, अपनी फेस वैल्यू का स्प्लिट कर सकती हैं। हालांकि जिनकी फेस वैल्यू एक ही है वो स्प्लिट नहीं कर सकती हैं। तो इन stocks को हम अपनी वॉच लिस्ट में रख के चल सकते हैं और इनमें इन्वेस्टमेंट करते हैं तो आने वाले समय में हमें हो सकता है कि एक अच्छा खासा रिटर्न्स मिल जाए और कंपाउंडिंग रिटर्न्स भी मिल जाए। तो ठीक है दोस्तों, इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। दोस्तों उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आई होगी, इसमें दी गई जानकारी आपके काम की होगी। वीडियो को लाइक करिए, कोई भी सवाल है तो कमेंट जरूर करिए और वीडियो को अपने दोस्तों में शेयर करिए। और दोस्तों यहाँ पे एक डिस्क्लेमर कि किसी तरह का रिकमेंडेशन नहीं कि आप ब्लाइंडली हमारे द्वारा डिस्कस किए गए stocks में इन्वेस्टमेंट करिए। हम आप लोगों के लिए इन्फॉर्मेशन लाते हैं ताकि आप सीख सकें और एक प्रॉफिटेबल इन्वेस्टर बन सकें stock market में।